केंस टेकनोलोजीज के मैनेजमेंट से बात करने का कंपनी के CFO जैराम संपत अब हमारे साथ जुड़ गया है मिस्टर संपत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए अपना समय देने के लिए कब से पहला सवाल तो आपके manufacturing potential पर ही होगा क्योंकि street भी काफी excited है आपकी manufacturing potential जो कि आपने पिछले सालों में दिखाई है उसे मद्दे नजर रखते हुए आने वाले quarters में किस तरह की growth देखेगी वो समझने के लिए FY20 से FY23 तब क्या अगर statistics को देखें double revenue growth यहाँ पर देखने को मिली है तो क्या येसी तरह के sentiments इसी तरह की history जो है आगे भी repeat होती हुए दिखेगी 2500 करोड FY25 तब क्या आप आए कर रहे हैं दाउट नंबर के बारे में मैं अभी कहना नहीं चाहता लेकिन आपका जो असेस्मेंट है वो सही है हमने जो देखा है कि पिछले बार जब हमने बात की थी आपसे तो अब आप से तो about 1500 करोड पर महने का ओडर और इंफ्लो था अब उपर जाके about 175 करोड हो रहा है यह चे महीने में होगा तो ऑबिस्टी पर से साथ पर से उपर गूपर दिख रही हैं पर यह जो है existing business जिसमें हम लोग आपास clients हैं के साथ relationship उसके उपर है और जो major mega trends जो है जैसे कि बाहर से जो business को अंदर आ रहा है और इंपोर सब्सक्रीशन हो रहा है इंडिया मिन्योर सेक्टर्स को रहा है तो इन सब का benefit अभी आना बाखी है असली ग्रोथ जो आएगा है FI 24, 25, 26 ने आपको देखना है एक और चीज़ हम जानना चाहेंगे मिस्टर संपत क्योंकि आनलस काफी बुलश है China plus one, Europe plus one benefit के लिए Indian players के लिए especially और in terms of electronic manufacturing आपको यहां कितनी बड़ी opportunity size में दिखता है यह जो सबसे पहला जो हमारी opportunity वो import substitution के वो government ने enable कर दिया है तो that is वो ही काफी बड़ा growth है उसके उपर हम लोगो capacity बनाना पड़ेगा और चाहिना प्लस one जो कह रहे हैं वो एक्शली काफी बड़ी opportunity है उसकी यदि हम पूरी तरह से उसका इस्तेमाल करें तो company की जो है turnover double, triple हो सकती है यह चीज इतना आसान नहीं है वो हमको capacity बनाने पड़ेगा इंप्रूब करना पड़ेगा execution में improvement लाना पड़ेगा पहले जैसे कि एक factory में एक साथ में बना देते हैं छे मैना तीम मैने बनाने पड़ेगा और यह सब चीजे हैं बट आई थिंक चाइना प्रस उन वगएरा जो काफी it will completely multiply the business in it sir एक चीज आपसे और समझना चाहते हैं हाला कि आप एक ऐसी company है जो कि सारे भारत के जो उभरते हुए sectors है उससे connected है आप aerospace से हैं आप auto से जुड़े हुए हैं लेकिन फिर भी मैं जानना चाहूंगा आप अगर आप guidance के तौर पर हमको यह बताएं कि इस segment की order book का size काफी strong रहेगा वो globally भी और इंडिया से भी आप defense and aerospace की बारें बात करें मेरे क्यांसे हाँ defense में aerospace में auto में कहीं भी जहां जहां पर आपका order book का size अच्छा है जी so अभी हमारा जो experience है of course हमारी listing होने के बाद ज्यादा time नहीं वा नवर्बर में listing हुई थी उसके बाद हमने यह देखा है कि consistently हमारे पास हरे एक sector में orders आ रहे हैं और कुछ-कुछ sectors में जहां हम लोग ज्यादा present नहीं हैं वहां भी हमको बड़े RFQs आई हुए है so हम यह देख रहे हैं कि जैसे defense हुआ, aerospace हुआ, automotive हुआ, electric vehicles हुआ, industrial हुआ यह सभी sectors में काफी strong demand है यह इसलिए है कि तीन, इदर थी factors एक तो है जो पहले import करते थे country में, वो सब अभी, I think because of government pressure and other things, वो अभी इंडिया में बनना चालो हुआ है और दूसरी चीज है कि इंडिया का growth भी काफी है आपने सुना होगा काफी analysts से कि हमारा जो real growth है, it is now outstripping the rest of the world's expectation और तीसरी बात यह है कि बाहर से भी काफी South Asia और China और ऐसे कि उनको business shift करना है यह तीनों factor रखे हर एक sector में जो है growth है और हमारी जैसी company जो हर एक sector में present है उनको इस growth का काफी फाइदा होगा, उसमें एक ही चीज हम पर execute करना पनेगा और एक और सवाल आप से यह जानना चाहेंगे कि आपके recent order inflow और client conversation किस तरह के इस वक्त नजर आ रहे हैं किया आपने कोई major customers इस वक्त sign किये हैं, कोई major acquisitions हैं जो आप आए कर रहे हैं, order book कि स्थती कैसी है जी, जी, so actually काम करने को काफी है और जो existing clients से order book हमारे इस साल का जो भी हमने पुछले बार guidance दिया तो तो अरड़ी order book में आ चुका है और अभी पुरे एक साल बाकी है for order, so इस साल definitely हम exceed करेंगे हमारे जो भी earlier expectation था और बड़े clients के हिसाब से दो तीन एरिया हम हमारा काम चल रहा है, तो obviously in the medical sector, industrial sector and also in the EV sector, इन तीनों sectors में हमको काफी बड़े-बड़े orders की expectation हैं, जिसमें हमारा जो existing business है, वो significantly increase होगा, और दूसरी चीज़ यह है कि इस साल हम लोग हमने हमरे perspective में mention किया था कि कुछ-कुछ backward integration करने वाले हैं, तो उसमें भी हम काफी progress कर रहे हैं, काफी effort डाल रहें, ताकि FI 25 में कम से कम sectors जैसे कि AT&P हुआ, जैसे कि Bayer PCP हुआ, वो सब भी हम लोग तो क्या होगा कि हमारा जो business है, holistic growth रहेंगा उसमें, qualitative growth रहेंगा, not just manufacturing, but it'll be a very very composite kind of a growth in our business. All right, लेकिन Mr. Sampat, क्योंकि बात बार-बार ये की जा रही है कि बाहर की countries में चाहे भले ही mild slowdown हो, mild recession हो, लोकि economic growth थोड़ी सी तो slowdown anticipate की जा रही है, आपके business को कितना impact पड़ेगा क्योंकि आपका भी 20% export है? जी, so हमारा जो है, basically हम लोग non-consumer sector में है, so उसमें एक benefit यह होता है कि हमको immediately अगला quarter और अगला year में को ज़्यादा फरक नहीं पड़ता है क्योंकि यह सब project-based demand है, एक ही sector है, जो automotive और EV है, वो अभी slow होता हूँ, दिख नहीं रहा है हमको, बाकी जो sectors है, they are not linked, उतने directly linked नही आपके recession के fear से, so वो एक वाक, तो दूसरी चीज यह हुई कि हमारा पैकलॉग इतना है इंडिया में, कि even अभी आप यह मान लीजिए कि अगले 10 साल वर्ल का growth नहीं गो रहा है, तो भी हमारे पास इतना electronics बनाने को है कि जो electronics company हैं, उनकी growth जरूर होगी, so इसमें एक ही चीज तो सही है सर, कई industries ऐसी होती हैं, जिनके पास order को जड़े के मेहनत करनी पड़ती है, आपको order को पूरा करने में जाना मेहनत करनी पड़ती है, तो आपकी company अच्छी है, आपके सोच काफे अच्छी लग रहे हैं, काफे सरल तरीके से आप बता रहे हैं, और दूसरा आपका समय देने के लिए अच्छा लग आप से आज बातचीट करके जल्दी आप से वापस भी मुलाकात होने वाले, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक्यों वेरु मच्छ